हेलो गाइस, आज मैं इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा अब आपसे about Oaksmith Gold international blended whisky. तो अभी कुछ टाइम पहले ही ये इंडिया में लॉन्च की गई है। आप जानती हैं कि इंडिया जो है विस्की का हब है वर्ल्ड में, डिफरेंट टाइप्स ऑफ विस्कीज़ यहाँ पे लॉन्च की जाती हैं। तो अभी कुछ टाइम पहले ही ये विस्की लॉन्च हुई है और इसको जो विस्की को बनाया गया है वो बनाया गया है एक जैपनीज़ मास्टर ब्लेंडर हैं shinji fukuyo, उन्होंने ही इस विस्की को ब्लेंड किया गया है। तो suntori spirits limited जो japan में सिचुएटेड है उस डिस्टिलरी के चीफ मास्टर ब्लेंडर हैं shinji fukuyo, उन्होंने ही थ्री डिफरेंट विस्कीज़ को लेके इसको ब्लेंड किया गया है। तो मैं आपको बता दूं, america से bourbon whisky, scotland से स्कॉटिश मॉल्ट एंड india से grain whisky, इन तीनों को ब्लेंड करके उन्होंने इस विस्की को बनाया है। तो मैं आपको पहले इसकी एक बार बॉटल दिखा देता हूँ। तो ये है इसकी बॉटल, काफ़ी ब्यूटीफुल बॉटल है, बहुत ही अच्छा लुक है बॉटल का और बहुत ही है। मैं आपको एक बार थोड़ा सा रोटेट करके दिखा देता हूँ। तो इसमें मैंने आपको बताया है कि थ्री डिफरेंट विस्कीज़ का ब्लेंड है। इसमें एक और आता है, इसका जो स्टार्टिंग है oaksmith silver, तो ये उसका इससे ऊपर का वर्जन है oaksmith gold. मैं आपको बता दूं कि जैसे इसमें थ्री डिफरेंट विस्कीज़ का ब्लेंड है तो ये आपको थोड़ी सी जैसे grain spirits का भी इसमें ब्लेंड है तो आपको थोड़ा सा एग्रेसिव नेचर आपको इसमें grain spirits का लग सकता है, लेकिन वो कुछ टाइम में ही एकदम से मेलो डाउन हो जाता है। तो bourbon whiskeys का भी ब्लेंड है तो श्योर है कि आपको इसमें स्वीटनेस, हनी और वुडी कैरेक्टर और ड्राई फ्रूट्स स्पेशली रेजन्स का आपको इसमें फ्लेवर मिलेगा। काफ़ी अच्छी विस्की है, ब्लेंडर और एंटिक्विटी से बेटर है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपके स्टेट में होगी तो आप इसे एक बार ज़रूर बाय करना। मैं आपको बता दूं मेरे पास ये सेवन फिफ्टी एम एल की बॉटल है, forty two point eight percent इसका अल्कोहल स्ट्रेंथ है। और प्राइस की बात करूँ तो बारह सौ के आसपास इसका प्राइस है इन उत्तराखंड। आपके स्टेट में, अदर स्टेट में प्राइस वेरी कर सकता है। तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है विस्की, काफ़ी अच्छी सेल हो रही है इसकी। ब्लेंडर भी हज़ार के आसपास की रेंज की आती है, लेकिन ये उससे बेटर है, स्मूथ है। आइस के साथ और चिल्ड वाटर के साथ इतनी स्मूथ लगती है गाइस, ये एकदम से बहुत ही स्मूथ है, एकदम से मेलो डाउन हो जाती है इसका टेस्ट। तो काफ़ी अच्छी विस्की है, बहुत बेटर विस्की निकाली है और बजट सेगमेंट की बहुत अच्छी विस्की है ये। तो बहुत ही बढ़िया विस्की है। आप इसको कॉकटेल्स में, जूस के साथ, कोल्ड ड्रिंक के साथ, ऑन द रॉक्स भी आप इसको ईजिली पी सकते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe my channel. Thank you friends, thank you very much for watching this video.